दोस्तों हमारे ख्वाजा ओटो सर्वेस सेंटर में आपका बहुत बहुत श्वागत है और हम आपके लिए लिए कि स्प्लेंडर प्रोग का गेर वक्से में प्रवलम मारी थी जिससे गेर अटकने की परिशानी हो रही थी जिसलिए अभी बि-श क्कोशिच को जय दखाते विख अपको प्रविल्म कर लिए फीर इसके अंदर परशानी प्रेशानी जेयर ढाई इनिए । उन्हें आइण होगी अधने पर के पूरे फ्कूल ने जा रही आपको दखाते हैं और पह опыт पहले और बारे नमर का पीछे और उसके बाद नमर के बॉल्ड कलच के टापे के वहते हैं फिर यह खोल लेंगे और फिर आपके आप सामने दिखाएंगे के करश की प्रोलम कैसे सोल होती है तो दोस्तों कलच के टाप में खुल चुगा है रूटर फिल्टर के बॉल्ट होल दाने औ और पॉल्ड मोटल में कितना फरागे डूटर फिल्टर पहले से छोटा दे दिया गया और ओल पंप का भी सिस्टम बढ़ा दे दिया गया और बदलाब भी आए कि अंदर तो इसलिए हमने आपको इस वीडियो में देखाना बहुत जरूरूरी था तो प्रोलम आपकी प्रो प्रोलम सा लाज़ा है कि अगया है कि अगया है कि अगया है कि दोस्ते ये कलच का नेट है कि कलच में दोस्तों कोई बदलाव नहीं आए कलच से में बरुकुल सिर्फ रूटर फिल्टर में बदलाव आए और हमारी और में बदलाव आए तो यह दोनों डेले होने की कारण से जिसमें गेर अटकिनी की परिशानी हो रही थी तो इस विदे से इसको टाइट कर दें इसी विदे से डेला पड़ा था तो इसे विदे से इसको टाइट कर दें तो विरा पोलट और देखते हैं जैर कैसे क्वाम कर रहे हैं है तुछ सब्सक्राटर है तुछ तो पर फिरीदा काब कर देए हैं तो दोसदोन हम आपको दिखा ते यहर कैसे काम करने लिए तो दोस्दो गाड़ी न्यूटल हो चुकिए है पूरी तरह किसे आर ले नहीं औ कि गवी दोस्तों दूसरा आई यह तीसरा ने मैद लग चुका एगे और यह पूरी तरीक है और पूरी तरीक है से काम कर आप को दिखा थे हैं और गाड़ी हो दे चिनिंग कर दी है और इसके बाद माँ लगा दें है pak है कर दो सो पूरी तरीके से फिटो चुक्त और एक हमने वोल्ट और यह वाशा लगा देने और उसके वाद इसको टाइट कर देंगे कि तो धूस्त हमने कलच की गोटे और हैंडल ले लिया रएक्ट कलच उलडर पकड़ाइब कर देंगे पूरी तरीके से तो दोस्तों अभी हमने स्प्रिंग लगा देने एक एक और इसके बाद इसको फिट करके चार बॉल्ट और एक वाश्यर चार बॉल्ट और एक स्प्रिंग ले देनी कि अभी आपको परिशन नहीं एक दूब तो दोस्तों पूरी तरह के से फिट हो चुका है अब हम इसके अंदर रूटर फिल्टर लगा देंगे फिर दिखाते हैं आपको रूटर फिल्टर के स्टाइक है तो रूटर फिल्टर हमारा बहुत छोटा है तो कंपनी ने छोटर द तो इसके अंदर देखो चोटा सा सुराग होता है उसको साफ कर लें बड़ी तरीके से ठीक है ताकि उकाचड़ा ना रेपाइस के अंदर कि दूसर नेट बोल्ट सेम है कोई फरग नहीं आया है नेट बोल्ट सेम है सिर्फ ऑईल पंप का और इसके अंदर बदलाव देदेगा है रूटर फिल्टर के अंदर बागी सारा सिस्टेम सेम अब प्रवल्म सी फोटी पेकिंग लगाना ना भूलें ताकि अगर लीकेज नहीं हो जाएक पर परेशनी फेस को बरिकुल एक दम तरीके से किलियर साफ कर लें और सारे फेस को किलियर साफ करने के बाद भी फेटे करें कलच को ना तो बरना लीकेज कर रहें पर परिशा नहीं कस्टमर को तो इसलिए हमने पेकिंग ले लिए और पेकिंग के वाद हम इसको फेटिंग करते हैं तो दोस्तों गेर हमारा पूरी तरीके से काम कर रहा है और यह दो पहल तीसरा चौथा पांटमा सारे लग रहे हैं एक जम फसकलास पहला दूसरा तीसरा अब गारमारी प्राइक करना ना भोलएं क시면 हमारी काैशे है और हमारे दोस्तों आप यह वीडियो का लाइक है यह करना बोल स्कूराइब ना बोले पिर लुद्दू सब्सक्राइब नेक्स्ट वीडियों प्रेमियों ते जाया वारुग।